जय श्री हरि। कार्तिक का महीना शुरू हो गया है। कार्तिक के महीने में जगत के पालनहार भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। करवा चौथ, धनतेरस, दिवाली, देव उठनी एकादशी, तुलसी विवाह जैसे कई बड़े और महत्वपूर्ण पर्व मनाए जाते हैं। धार्मिक मान्यता है कि कार्तिक मास में भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण की उपासना करने से सारे संकट और कष्ट दूर हो जाते हैं। इसके अलावा माँ लक्ष्मी की कृपा अपार सुख समृद्धि देती है। कार्तिक मास में तुलसी पूजा का भी बड़ा महत्व है। कार्तिक शुक्ल एकादशी को देव उठनी एकादशी के अगले दिन तुलसी शालिग्राम विवाह रचाया जाता है। तुलसी का पौधा माँ लक्ष्मी का ही रूप है। आइए सुनते हैं कार्तिक मास में तुलसी जी से जुड़े किन नियमों का पालन करना बहुत ज़रूरी है, वरना माँ लक्ष्मी की नाराज़गी कंगाल कर सकती है। कार्तिक मास में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने और फिर भगवान विष्णु की पूजा करने का बहुत महत्व है। इसके साथ ही तुलसी के पौधे की पूजा ज़रूर करें। रविवार और एकादशी का दिन छोड़कर रोज़ाना तुलसी के पौधे में जल चढ़ाएं। रविवार और एकादशी के दिन तुलसी में जल चढ़ाने या तुलसी के पत्ते से माँ लक्ष्मी बहुत नाराज़ होती है और कंगाल कर देती है। भगवान विष्णु भी नाराज़ होते हैं और सौभाग्य भी दुर्भाग्य में बदल जाता है। शाम को तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जलाएं। साथ ही तुलसी के पौधे के आसपास साफ सफाई रखें। तुलसी के पौधे के पास अंधेरा ना रहने दें। शाम होते ही वहां रोशनी का इंतजाम करें। साथ ही दीपक जलाएं। तुलसी के आसपास कोई भी कांटेदार पौधा ना रखें, ना ही बिना स्नान किए या गंदे हाथों से तुलसी के पौधे को छुएं। सूर्यास्त के बाद तुलसी के पौधे को हाथ ना लगाएं और ना ही तुलसी के पत्ते तोड़ें। ये वो तमाम जानकारी थी जो तुलसी माँ से जुड़ी हुई हैं। आपका दिन शुभ हो और कार्तिक का महीना यानी भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी पर बनी रहे। जय श्री हरि।